हेलो फ्रेंट्स स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल इडू हम सफर सफर सफलता कि और फ्रेंट्स आज हम आप क्राउन पुब्लिकेशन का जो प्रैक्टी सेट बिहार S.A.C. के लिए बी S.A.C. दूइती इंटर रस्ति विए जो फिकेंसी आए उसके लिए यह बूक निकाली गई है जो कि यह जो बूक है इसमें कुल 15 प्रैक्टी सेट दियागा जो कि यह 15 प्रैक्टी सेट जो है पूर्ता बिहार S.A.C. के सिलेबस पे तयार किया गया है जैसे इसमें समान अ सबाइब सेटों के सामिल किया गया है इसको अगर प्रैक्टी सेट 15 प्रैक्टी सेंसे हां उसलाफ अटेएं सामिल फ्रेक्टी सेट नद और vegetative काम ऑन में offered görev जो हैं आप वहां से जाके देख सकते हैं आज हम आपको प्रैक्टी सेट नमर एक को कभर करने वाले कभर करने से पहले अगर पहली बर चैनल पर हैं चैनल को अभी तक सब्सक्राइब कर लिजेगा और बगल में बेल आइकन जिसको जरूर दबा लिजेगा तक जब भी वीडियो डाल और फstep करेंगे उसे भी अप सब्सक्राइब और दोनके सब्सक्राइब करीवाल consciousness करेंगे उसे बीडिया होगा कि एक प्रश्ण के साथ, दो-तिन प्रश्ण के साथ साथ में कभर होता चलेगा, तो आप लोग जरूर इसका कमेंट में एंसर दीजिए, इसमें कमेंट में आप लोग बताइए, कभर दोरा बनाई गई स्रेश्टम इमारते पाई जाती है, तो यहाँ जो स्रेश्टम इमारते इसका जो answer जो जगा फतेपूर सिक्री में, इसका जो answer जगा D number हो जागा है अगला हम लोग question देख लेते हैं, जो कि अगला question देख लेते हैं नील दरपन नाटक के लेखक कौन थे? इसका comment में आप लोग answer बताइए कि नील दरपन जो नाटक जो है, उसके लेखक कौन थे? इसके लेखक जो थे हैं, दीन बंधू मित्र थे हैं, इसका जो answer जगा C number हो जागा यही एक question पूछ सकता है कि नील दरपन में किसका वर्णन किया गया या जो नाटक है इसमें नील बिद्रो से सम्मंदित जो हुआ था, जो कि कभी यो हुआ था, तो नील बिद्रो जो था 1869 के करीब में यह बंगाल के नदिया जिले में हुआ था, जो कि इसी को इसमें सामिल किया गया तो उसी के बारे में नाटक के रूप में यह किया गया तो जो कि इसके लेखक कौन थे इसके लेखक जो थे दीन बंधु मित्र थे इसका एंसर C नमबर हो जाएगा आगे कोशन देख लेते हैं दक्षिन अफरीका से लोटने के पश्याद गांधी जी ने प्रथम सफल है कोशन देख लेते हैं इसमें बताना है कि इसके दोरा किया गया था जो किया गया था वह शुवा शंद्र भोस दोरा किया था इसका जो पर देव अस्थान का नाम बताएं जिसमें मुख्य देव था अन्य तीन से भीने इसमें बताना है आपको कि उस देव अस्थान का नाम बताना है जहां के देव अन्य तीन से भीने है तो देख लेते हैं पहला देगा अमरनाथ फिर अगला देगा जगनाथ मंदिर उसका बद केदारनाथ मंदिर दियागा और विस्वनाथ मंदिर दियागा तो यहां जो अमरनाथ है और केदारनाथ है और विस्वनाथ है यह तीनों मंदिर जो भगवान संकर के लिए जाना जाता है वही यहां दिया गए जगनात मंदिर जो यह जो है अभिन्य है इसमें जो हो जाएगा उडिसा के पूरी में इस्तिते इसका जो एंसर जगए भिन्य वला बताना था तो बी नंबर हो जाएगा आगे हम लोग कोश्चन देख लेते है वायू परदूसन को नियंतरीत करने के लिए कीस राज ने एंटी डश्ट अभियान शुरू किया है बताना आपको कि एंटी डश्ट अभियान जो वह कीस राज द्वारा शुरुआत किया गया है जो कि वायू परदूसन को नियंतरीत करने के लिए किया गया है यह जो किया किस कंपनी को भारत की कंपनी कौन से जिसे मिला है यह जो मिला है यह इस्टोरिया एरो इस्पेस लिमिटेड इसका जो एंसर जगा डी नमबर हो जाएगा आगे हम लोग कोश्चन देख लेते हैं जो कि दिया गया कि आगे हम लोग कोश्चन देख लेते हैं दिया गया है इस्टेड फास्ट नून का संबन्द किस्से है बताना आपको किस्टेड फास्ट नून का संबन्द किस्से है इसका संबन्द प्रमाडू इउद अब्यास से इसका जो एंसर जगा डी नमबर हो जाएगा अगला कोश्चन हम लोग देखते हैं दिया गया हाल ही में खबरो मेरा हाट डोनी पोलो एयरपोर्ट किस राज में इस्थित है बताना आपको को डोनी पोलो एयरपोर्ट जाए इसका जो एंसर जगा डी नमबर हो जाएगा आगे हम लोग कोश्चन देखते हैं जो कि दिया गए कौन सा देश United Kingdom को पीछे छोड़ते हुए बीस वकाप पाचवा सबसे बड़ा अर्थ व्योस्था बन गया बताना आपको बरतमान में जो कि उनाईटट किंडव को पीछे की आए तो यह जो बना है वो भारत बना है इसका जो इंसर जगा बी नमबर हो जाएगा वही जान लेते हैं कि टॉप चार कौन-कौन से है तो पहले अस्थान पर जो ईवे से है वही दूसरे अस्थान पर जो चीन है वही तीसरे अस्थान पर जपान वही चौथे अस् अगला कोशन देखते हैं दिया गए कि बीबी लाल जोते हैं उनका हाली में निर्धान हो गया उनका किस छेतर से संबन थे इनका जो संबन जो था पूरा तत्व छेतर से इसका जो एंसर जगा डी नमबर हो जाएगा आगे हम लोग कोशन देखते हैं जो दिया गए भारत की रेजरब बैंक ने निम्लीखीद मेंसे की सहकारी बैंक का लाइसेंस रध कर दिया बताना आपको भारत की सराज ने दुनिया का सबसे बड़ा जंगल सफारी पार्क का स्थापीद करने की घोशना किया गए में बताना है आपको कि दुनिया का सबसे बड़ा जंगल सफारी पार्क अस्थापित करने वला भारत का कौन सा राज्य है यह हरियाना है हरियाना का यह गुरुग्राम और नुहु इसका पर्यावरं के दिरिश्टी से पार्या जो सकता है तो राज्य होता है नगी ehkä राज्य है यह तुम गरिवी चेतरों में गरिवी के आकलन है तो कि सुचकांग को अधार बनाया गया था? तो यह जो बनाया गया था, यह हो जागा क्रीसी स्रामिकों के उभोकता मुल्य सुचकांग, इसका जो एंसर जो जागा वो डी नमबर हो जाएगा, आगे कोश्चन देख लेते हैं, जो कि दिया गया कि मालवा पठार की सराज का हिसा नहीं है, इसमें बताना है कि मालवा पठ इसमें नहीं बताना था, इसका जो एंसर जगा वो बी नमबर हो जाएगा, आगे कोश्चन देख लेते हैं, दिया गया आगे कोश्चन देख लेते हैं, दिया गया है निमलीखीत में से कीस दसक वे भारत की जनसंख्या की दर नकरात्मक थी, बताना आपको कि भारत की जनसंख्या जो ए, कीस दसक में नकरात्मक आकी गई थी, यह जो था, वह हो जागा 1911 से 21 के बीच में, इसका जो एंसर जागा वी नमबर हो जागा, जो कि कितना था, यह जो था, माइनस जो गा था, 0.03 ह किया गया था आगे कोश्चन देख लेते हैं दिया गया जिंक उत्पादन में भारत का अग्रेणी राज कौन से बताना आपको कि जिंक उत्पादन में भारत में सबसे अग्रेणी राज कौन सा है तिया जो है वह हो जागा राजस्थान है इसका जो एंसर जगा बी नंबर जाएगा अगला हम लोग कोश्चन देखते हैं जो कि दिया गया कि लोकसभा क्या सारवधिक अनुसूचित जन्जाती के सीटे की सिराज में अरक्षित है बताना आपको कि लोकसभा के सारवधिक जन्जाती के लिए सीट जो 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 जागा मद पर्देस में इसका जो एंसर ज भारत में पंचायती राज बिवस था राजस्थान के कि इस गाऑं में शुरूआत्व बताना आपको भारत में पंचायती राज की सुरूआत में जो गया था तिया राजिस्तान के नगार जिला से किया गया था नगार जिला के बगडरी गाउं में इसको शुरुआत किया गया था इसका जो इंसर जगा ए नमबर हो जाएगा आगे कोश्चन देख लेते हैं दिया कि भारत में राष्टिय मानव अधिकार आयो का गठन कभ दोरान हुआ था बताना आपको कौन से वाइस राय थे जिनकी हत्या जो उनके करेकाल के दोरान किया गया था तिया जो किया गया था लॉड मेयो के इसका जो एंसर जगा ए नमबर जगा जो कि 1872 इस भी में लॉड मेयो जो थे अंडमार द्वीब के पोर्ट ब्लेयर में एक निरिक्षण के दोरान उनके सेर अलिखान ने उनकी हत्या कर दी थी याद रखिये कहां पर किया गया था यह अंडमान द्वीब पे 1872 इस भी में वह एक निरिक्षण करने के लिए गय थे हैं वहीं पर सेर अलिखान एक थे हैं उन्होंने उनकी हत्या कर दी इसका जो एंसर जगा वो अगला कोश्चन देख लिते हैं भारत में उगाई जाने वाली अधिकतर कॉफी की कीस में बताना आपको कॉफी का कीस में सबसे अधिक कौन सब भारत में उगाई जाती है तियाह जो हो जाएगा आपको और एबी का हो जाएगा इसका जो एंसर जगा है C नंबर हो करना है था ने करना है चीन में इसका चीन में तो जाएगा तो जाएगा व्ली विलिज़ जो है यह ऐस्टाहली चेतर में कहा जाएगा तो इसका सही लान जो जाएगा सब्सक्राइब दालनटिक महाशाङर में जो बर्मुंडा त्रिकोन यह होता क्या है तब बर्मुंडा त्रिकोन यह अपने छेत्र में आने वाली सभी सभी जो को रहस्मे तरीके से गायब कर देता है जिसकी रहस्य जो है अभी तक सूल्जा नहीं है इसका जो एंसर जगा यह कहां पेशती थे तो उत्री अट्लांटिक महासागर में इस्थी थे इसका जो एंसर जगा ए नंबर हो जाएगा आगे हम लोग कोश्चन देख लेता है दि इसकी अस्थाप नगए उननी इस सो तीस में किया गया जो कि कहां पर किया था या स्वीइड़्यर लेंड के बसेल में किया बाया प्र पर बिदृता है इसका ऍथा जो ईंसर जगा नंबर हो जायगा अगला दिया गया बिनोभा भावे जो कि इन्हें भी दिया गया तथा अगला देख कीरन बेदी जो कि इन्हें भी दिया गया है अगला दिया गया अटल वेरे बेच पे लेकिन अटल वेरे बेच पे ही कोई यह पुरुसकार नहीं दिया गया इसका जो एंसर जगा नहीं वहल बारत का सूपर कंप्यूटर कौहन सा नहीं है , पहला दीए गह है, जो कि यह पुरिया अगले प्रतिवस ? आज़या आगिया है, ग्तिने ऑलम्पीड क्या जाए भुथ gelir ? कुल केतने बार किया गया है तो यह जो किया गया है कुल तीन बार किया गया है इसका जो answer जगा सी नमबर जगा है में अपनाई गे थी इसका जो एंसर जगा सी नमबर हो जागा 15 फ्रावरी 2020 को नई जन संख्या निती लाई गई जिसके मुख्य लक्ष क्या था इसके लक्ष जो था 45 तक इस्थिर जन संख्या को प्राप्त करना था आगे कोश्चन देख लेते हैं अभी हाली में आए किताब अजादी फ्रीडम फैसीज में फिक्षन किसकी रचना है तिया जो लिखा गया वो अरंडूती राय द्वरा लिखा गया इसका जो एंसर जगा डी नमबर हो जाएग यह जो अभियान जो चलाया गया था यह जगा ऑप्रेशन दोस्त इसका जो एंसर जगा सी नमबर हो जाएगा आगे कोश्चन देख लेते हैं ति यह पेट्रोलियम योजना और बिसलेशन प्रकोष्टा ने डेटा और अनुसंधान के छेत्र में सहयोग के लिए किसके साथ एक आसे पत्र हस्ताक्षर किया गया तो यह जो किया गया अंतराश्टी उर्जया अजेंसी के साथ इसका जो एंसर जगा बी नमबर हो जाएगा आगे कोश्चन देख लेते हैं दिया गया कि नेशनल मेनुफेक्टरिंग इनुएसन सौर्वे एन एन एम आइस 2021-22 का नुसार सबसे इनुवेटिव राज यह कौन सा बना है तो सबसे इनुवेटिव राज जो बना है यह जगा करनाटक इसका जो एंसर जगा ए नमबर हो जाएगा आगे कोश्चन देख लेते हैं कि इस राज में मतदताओ का निर्वाधन नमंकन के लिए चुनाव आयो है इसमें यह मतदताओ का मतदाता सूची में नमंकन करने में मदद करेगा और चुनाव के दिन अपनी मतदाता केंदर का पता लगाने में उसकी साहता करेगा आगे कोश्चन देख लेते हैं कि इस देश की 11 साल बाद अरब लीग में वापसी हो यह बताना कि अरब लीग मे है वह किस संस्था का स्थाई नाम दिया गया तो यह जो होगा वह आल इंडिया रेडियो का इसका जो एंसर जगा ए नमबर हो जाएगा आगे कोश्चन देख लेते हैं दिया गए 200 मौसम विज्ञान संगठन की पहली महिला महासचीव के रूप में किसे निक्त किया गया बता अगला कॉस्चन देख लेते हैं डाबलूटीसी फाइनल में सतक लगाने विले पहले बलबाज कौन बने यह जो बन गए ट्रेवीश हेड़ बने है इसका जो इंसर जगाई बी नमबर हो जाएगा अगला कॉश्चन देख लेते हैं नेहरू मिमोरियल म्यूजियम एन लेब किया रख़ा गया इसका अन्तराष्टी मैच खेलने माले पुरूस फुटवार और कॉन बनाव था जो बने हो क्रिष्टियान करणार बने है आगे question देख लिते हैं भारत के सलिष्टर जनरल के रूप में किसे निक्ट किया गया बतना आपको भारत के सलिष्टर जनरल हाली में कौन निक्ट किये गया है यह जो निक्ट जो किये गया है तुसार में है ता इसका जो answer जो जगा D number हो जाएगा अगला कोशन देख लिते हैं जो कि दिया गए बिदेश मंत्री एस जैसंकर ने अगामी राज सभा चुनाओ के लिए की सराज से नमंकन किया है बतना आपको बरतमान में बिदेश मंत्री एस जैसंकर जो है वह राज सभा चुनाओ के लिए कहां से नमंकन किया है तो यह जो कि यह है वह गुजराद से इसका जो एंसर जगा सी नंबर हो जाएगा आगे कोश्चन अम लोग देखने हैं उल्हें समान बिज्ञान और गणिट से जो कोश्चन है तो सबसे पहले समान बिज्ञान से कोश्चन दिया गया तो उसको देख लेते हैं पहला देख पार्सेग पार मात्रक है बताना आपको कि पार्सिक जोता है वह किसका मात्रक होता है यह जो मात्रक जोता है दूरी का होता है जो कि इसका जो एंसर जगा ए नमबर हो जाएगा जो कि पार्सिक जोता है दूरी मापने का सबसे बड़ी ही काई होती है आगे कोशन हम लोग देखते हैं जब पर सब्सक्राइब Europy process में पहल सब्सक्राइब कुल Canadian wars Non सब्सक्राइब में से इनन में सोर पर्थम जो हो जाएका आपको ताहरापूर इसका जो एंसर जगा सी नंबर हो जाएका है जो कि यह कहां पे ताहरापूर महराष्ट में जो कि इसका अस्थापना कप किया गया था ति इसकी अस्थापना जोए 1979 इसमी में किया गया था इसका जो एंसर जगा सी नमबर हो जाएगा आगे कोश्चन देख लेते हैं दियागे को उसमिय आयनन सिधान्त का महतपूर्ण देने बताना आपको को उसमिय आयनन का सिधान्त जो है इसका महत्पूर्ण देन क्या हो जाएगा तो यह जो हो जाएगा यह एम एन साह की इसका जो एंसर जागा ए नमबर हो जाएगा आगे कोश्चन देख लेते हैं सुची वान सुची दो को सुमिरिद किजिए तथा सुची यो को नीचे दियागा कूट का प्योग कर सही उतर का चैन करना है तो देख लेते हैं यहाँ सुची वन दिया गया यहां सुची दों सोची दों कोई आकसार पीरवर अगला देख़ बीधवत से द्वानी यह लाउड जी स्पीकर हो जायगा तह यह जो जगा तीन हो जायगा तह अगला दिये गहाई दुष्णा त्होजए गयाई disagreement चाहते इसका सही दू जायगा चार हो जाएगा उसके पाफ में दिया गया तह देख लेते हैं इसको दिया हit चार, तीन, दो, पाझ, जो किस में दिया गए, तो B में, इसका एंसर B नमबर हो जाएगा आगे कोश्चन देख लिएता हैं, ग्राघों के गती के नियम परतिपादित किया गया थे बताए ना, ग्राघों के नियम जो है, वो किस के तोरा परतिपादित किया गया था यह जो किया गया था वो केपलर दोरा इसका जो एंसर जो जगा बी नमबर हो जाएगा जो कि इन्हों नहीं सौर पर्थम असपस्ट किया गी सूरे के चारों और चकर लगाने वाले ग्रोहों का पत जो ता है वह द्रिग बिरिताकार या अंडाकार होता है यह किस ने किया था तो यह जो केपलर दोरा किया गा था इसका एंसर बी नमबर हो जाएगा आगे कोश्चन देख लेते हैं दियागे कि रेडियो एक्टिवीटी मापी जाती है बताना आपको कि रेडियो एक्टिवीटी जो है वह किसके दोरा मापी जाती है यह जो मापी जाती है यह हो जागा गाईगर काउंटर से इसका जो एंसर जागा बी नमबर हो जागा जो कि गाईगर मुलर काउंटर दोना पाया गया थόар कोड कि दोना क७झ के दोना किया गया था सुध्य सोना कितने केयरेट का होता है यह जो होता है इसका जो एक केरेट में कितने ग्राम होते हैं कि एक केरेट में एक ग्राम के एक बटा पांच के बराबर होता है अगला हम लोग कोश्चन देख लेते हैं सुची वन सुची दो को सुमिलित किजिए तथा सुचियों को नीचे देगा कूट को सही उतर कर मिलान करना है तो दिया गए सु सब्सक्राइब करते हैं जल के लिए पीएच मान होता है बताना आपको कि जल का पीएच मान होता है कितना होता है जल का पीएच मान होता है यह हो जाएगा लगभग साथ होता है इसका जो एंसर जागा बीनमबर हो जाएगा जो कि यही कोशन पूछ देगा कि पीएच भैलू का खोज किसके दोरह किया गया था यह जो किया गया था सोरेंसन दोरह किया गया था आगे कोशन चपर शुलफ होता है इसके कारण जो तब यह हुआ होता है इसका आगे हो देख लेग एंसर हो जाएगे कर्भोल से चता है वह कर उपने टोघ के कर दो सांगे कोश्चन देखरेगना में कार्बंड'यक्साइड की सब्कूदा होá होता है बताना आपको कि आग बुझाने वाले जो सरयंत्र जो है उसमें कार्बंड एकसाइड जो होता है यह हो जाएगा सोडियम बाइक कार्बोनेट तता तौनू सल्फियूरिक अमलस है इसका जो एंसर हो जागा सी नंबर हो जाएगा आगे कोश्चन देख लेते हैं दिया है बताना की कौन इसमें जो अस्तन पाई है तो देख लेते हैं पहला जार्च दिया गया है उसके बाद डिया गया उसके बाद वेल दिया गया है इसका जो एंसर जागा D-number हो जाएगा जो कि यही अस्तन पाई वर के जानतु जो हते हैं वह नियत तापी होते हैं आगे कोश्षन देखętे हैं निम्छ में से कॉन सा एक सचा फल नहीं है को इस से एक सचा फल कौन सा नहीं है मतलब कौन सा गलत है वो मं पनेर 묶 है अगला धी आगला से अंगुर अंगूर खजूर उसके बत less नहीं पुं 18 cm जो एक सचा फसल नहीं है इसका जो answer जो जाएगा वो A number हो जाएगा आगे हम लोग question देखते हैं दियागे कि होमोगलोबीन क्या है बताना आपको को होमोगलोबीन जो होता है वो क्या होता है तो होमोगलोबीन जो होता है या मानो रक्त में पाया जाना वला एक पदार थे जो कि है किसके बना होता है यह हीम प्लस गलोबीन का बना होता है जो कि इसी के कारण खुता यह लाल होता है इसका जो answer जगह C number हो जाएगा आगे question हम लोग देखते हैं दिया गे अधो liquid में से कौन से प्रीथिमी के carbon चक्र में carbon dioxide की मात्रा को नहीं बढ़ाता है यह जो जगा प्रकास संसलेशन, फोटो सेंथेटिस हो जागा, इसका जो एंसर हो जगा, बी नमबर हो जागा, आगे हम लोग कोश्चन देख लेते हैं, सुची 1, सुची 2 को मिलान करना है, तो देख लेते हैं, सुची 1 में दिया गए, रोग दिया गा, और सुची 2 में कारण बताना कोण सरो की स्कारंस होता है, फिर आग जायगा तो अगला डियागा रिकेट्स, जो होता है, वीटामिन D के कमीस होता है, ते यह यह आगला डियागा तो रतांडी, जो होता है, यह जो 4 जाएगा, इसका सही मिलान जो हो जाएगा 4123 जो कि किस में दिया गया तिया जो दिया गया 4123 C में इसका जो एंसर हो जाएगा C नमबर हो जाएगा आगे कोश्चन देख लेते हैं गया और भैस के थानों में दूध उतारने के लिए किस हर्मोन की सुई लगाई जाती है तिया जो हो जाएगा वो ऑक्सिटोसीन का इसका जो एंसर हो जाएगा B नमबर हो जाएगा आगे कोश्चन देख लेते हैं दियागे के एथलीट फूट बिमारी होता है बताना आपको के एथलीट फूट बिमारी जो वह किसके कारण होता है तिया जो जो तै फफूंद से कवक के दोरा हो जाएगा इसका जो एंसर हो जागा बी नमबर हो जागा जो कि यह कौन से कव गलत दिया गया कोशनियों Calove स्बृस्किंदे स्थाएं जो कि लिंक जो है आपको description में या comment box में मिल जाएगा आज इतना ही रखते हैं अगर अभी तक आप चैनल को सब्सक्राइब निके हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले जागा और बगल में बेल आइकन है जिसको जरूर दबा ले जगा तक जब भी वीडियो डाले तो आपको notification प्राप्त हो और वीडियो को लाइक किजेगा और ज्यादा सजाद दोस्तों साथ सेयर किजेगा फिर मिलते हैं आप सकले वीडियो में तब तक ले धन्य बात जाये हिंद